Hey there, this is Umang Bhardwaj. I am an intern at AIIMS. मैं AIIMS से अभी इंटर्नशिप ख़त्म कर रहा हूँ अपनी। नवंबर के मेरे प्री PG एग्जामिनेशन में मैंने AIIMS में मेरी फिफ्थ रैंक थी और PGI में मेरी फर्स्ट रैंक थी। यहाँ मैं इस Delhi Knowledge Track के ज़रिए मैं कुछ लोगों तक अपनी बातें पहुँचाना चाहता हूँ कि किस तरीके से मैंने इन एग्ज़ाम्स में प्रिपरेशन करी है। And basically I will be sharing how I did it and see I will like to tell you that there are many ways, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं आप किसी से भी एग्ज़ाम क्रैक करने के, पर मैं अभी आपको अपना बताऊंगा कि कैसे मैंने किया। यहाँ पे आपको उसमें से खुद पॉइंट्स उसमें से चूज़ करके अपने सिचुएशन में फिट बैठाने होंगे। ये थोड़ा सा इसमें रहता है एग्ज़ाम्स में, कोई भी एक रास्ता हर एक के लिए सही नहीं रहता। तो जैसे मैं अगर बताना चाहूँ तो MBBS एक बहुत ही लंबा कोर्स होता है। तो मेरा मानना ये है कि सेकंड थर्ड सेकंड प्रॉफ के एंड तक, थर्ड प्रॉफ की बिगनिंग तक एटलीस्ट आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि आप MBBS के बाद क्या करना चाहते हैं, because तीन साल फिर उसके बाद आपके लिए काफ़ी मतलब हैंडी रहते हैं। उसमें आप कुछ बड़े आराम से कोई भी एग्ज़ाम पे फोकस करके निकाल सकते हैं। जैसे कि मोस्ट लाइकली जो बहुत ही कॉमन ऑप्शंस अपने लोगों के पास होते हैं, वन इज़ लाइक PG करके इंडिया में रहना, या फिर यूएस जाने के लिए यूएस, यूके या फॉरेन जाने के लिए कर तैयारी करना, या फिर थर्ड की सिविल सर्विसेज की तैयारी करना। तो मेरा अंदाज़ा ये है कि in first two and half years आप ये डिसाइड कर लें कि आपको आगे करना क्या है, ताकि आपके पास जो नेक्स्ट के तीन साल होंगे MBBS के, वो आपको कम से कम काफ़ी टाइम देंगे कि आप एग्ज़ाम के लिए भी प्रिपेयर कर सकें, अपना प्रॉफ भी देख सकें, क्लिनिकल पोस्टिंग भी अटेंड कर सकें और अकॉर्डिंगली थोड़ा बहुत अपना मतलब लाइफ में इंजॉयमेंट भी संग संग चलता रहेगा उसमें। तो बेसिकली मैंने तो ये डिसाइड किया था like in after the end of the second prof की ओके मेरे को मेडिकल साइंस में ही रहना है एंड मेरे को मोस्ट लाइकली इंडिया में ही रहना है और मोस्ट लाइकली मेरे को तो फिर मेरे को मोस्ट लाइकली PG एंट्रेंस ही देना है। तो उसलिए मैंने फिर ना सेकंड प्रॉफ के बाद से थर्ड प्रॉफ से प्रॉपर PG की तैयारी करना शुरू करा। इनिशियली देखिए थर्ड प्रॉफ में ऐसा होता है कि first second prof more likely theory based होते हैं, उसमें इतने प्रैक्टिकल्स नहीं होते MBBS में। थर्ड प्रॉफ से आपको बेसिकली सब कुछ प्रैक्टिकल होता है, मोस्टली पोस्टिंग्स अटेंड करनी होती हैं, वो सब करना होता है और नॉलेज बहुत वास्ट होती है, तो आपको उसमें से चूज़ करना होता है कि हाँ मेरे लेवल पे कितना चीज़ मुझे आनी चाहिए। तो बेसिकली उस चीज़ के लिए मैं सारी पोस्टिंग अटेंड करता था शुरू से ही, MBBS की सारी क्लासेस अटेंड करता था जितनी मैं कर सकता था, एक दो छोड़ के सारी क्लासेस मैंने MBBS की अटेंड करी, सारी पोस्टिंग अटेंड करी हैं। और इसके अलावा मतलब एक कोचिंग भी मैंने ज्वाइन करी थी। इट मेरे हिसाब से ये फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैंने तब भी अपने सीनियर से पूछा था सेकंड प्रॉफ के बाद, और अभी मेरे को भी यही लगता है कि ये डिपेंड, ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी कोचिंग ज्वाइन करते हैं, ये फ़र्क पड़ता है कि आप एक कोचिंग ज्वाइन करें तो कम से कम आपके पास एंड में रिवाइज करने के कुछ नोट्स रहेंगे। सो दैट्स लाइक कि आप उस वक्त एक कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए।
ताकि आपके पास कोई एंड में रिवाइज करने के नोट्स रहें। वीकेंड कोचिंग होती है, आपकी क्लासेज उससे अफेक्ट नहीं होंगी। तो दोनों आज जैसे कि हमारे यहाँ ऐसा होता था कोचिंग के हिसाब से कि लोग एक कोचिंग, दो कोचिंग यहाँ पे मेन है दिल्ली में, डैम्स और भाटिया, तो किसी एक कोचिंग का रेगुलर फाउंडेशन कोर्स करते थे जिसमें कि वो नोट्स बनाते थे थर्ड प्रॉफ के और उसके, और अगली कोचिंग का इंटर्नशिप में टीएनडी करते थे। मैंने जिस सीनियर से बात करी उनके गाइडेंस में मैंने वही किया जो उन्होंने किया था। मैंने डैम्स का फाउंडेशन कोर्स किया थ्री ईयर वाला और उसके संग संग इंटर्नशिप में भाटिया की टीएनडी करी थी। तो इससे ऐसा होता है कि आपके पास एक नोट्स रहते हैं। पर कई सीनियर्स ने ये बोला भी था मुझसे कि ये फ़र्क नहीं पड़ता आप कौन सी कोचिंग करें, क्योंकि मोर और लेस सेम चीज़ें ही पढ़ाई जाती हैं दोनों जगह। वो आपको बस पता चल जाता है कि आपको कितना नॉलेज चाहिए, कितना कहाँ तक क्या क्या पढ़ना है। उसके अलावा कोचिंग के अलावा सेपरेट क्लासेस होती हैं कुछ कुछ टीचर्स की, उसमें मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि एटलीस्ट दो तो आपको लगानी ही चाहिए। जैसे doctor थमीम की मेडिसिन का रिवीजन प्रोग्राम होता है सेवन एट डेज़ का, आप उसको या तो अपने सेवेंथ सेमेस्टर में लगाएं या नाइन्थ सेमेस्टर में लगाएं या एट्थ में लगाएं, वो ज़्यादा बेटर है। इंटर्नशिप से पहले लगाएं तो आपको इंटर्नशिप मेडिसिन उस तरीके से पढ़ने में हेल्प मिलेगी, आपको गाइडेंस मिल जाएगा कि किस तरीके से पूरा मेडिसिन को अप्रोच करना है। इसके अलावा दूसरी क्लास जो मैं कहता हूँ कि सब लोगों को लगा लेनी चाहिए, मोस्ट लाइकली सेकंड प्रॉफ में या थर्ड प्रॉफ में कभी भी, वो होती है doctor गोविंद राय गर्ग की फार्माकोलॉजी क्लासेस, क्योंकि फार्माकोलॉजी एक बहुत ही ड्राई सब्जेक्ट सा लगता है और वो जैसे doctor गोविंद राय जिस तरीके से पढ़ाते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल है, आपको उसको मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है और याद करने में काफ़ी मदद मिलती है उनकी क्लासेस से। तो मेरा मानना यह है कि एटलीस्ट ये दो क्लासेस तो कर लेनी चाहिए। फिर अगर आपके पास थोड़ा टाइम मिलता है तो आप मतलब पीएसएम की doctor विवेक जैन की क्लासेस भी कर सकते हैं, क्योंकि पीएसएम एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, चार दिन में आपके पास अच्छे नोट्स होते हैं जो आपको रिवाइज करने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा वैसे कोचिंग और सेपरेट क्लासेस को अलग रखें तो मेरा मानना यह है कि जिस तरीके से पेपर का पैटर्न अभी बदल रहा है और रिसेंट में बदला है, आप जो हमारा MBBS की पोस्टिंग्स होती हैं और MBBS की क्लासेस होती हैं उसका कोई अल्टरनेटिव एग्जैक्टली नहीं है। एटलीस्ट आपके पास पंद्रह एम्स के ही पेपर में पचास साठ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि पोस्टिंग से आते हैं। कई लोगों को ये लगता है कि ठीक है मेरे को MBBS की क्लास जात के कुछ समझ में नहीं आता, वहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। मैं तब भी कहूँगा कि आप क्लास ज़रूर जाएं, अगर आपको समझ में भी नहीं आ रहा, बस आप सुनते ही रहेंगे तो कहीं ना कहीं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो वो पूछते हैं वो इतनी बार रिपीट होती हैं कि कभी ना कभी आपके दिमाग में वो क्लिक करेगी, कभी ना कभी तो चिपक ही जाएगी, जितना मेरे को <laughs> मानना है। तो आपका कम से कम ये होना चाहिए कि जो MBBS की सारी क्लासेस आप अटेंड करें अपने कॉलेज की, जाके पोस्टिंग में जाएं, वो सब जाएं, कोचिंग भी अटेंड करें अगर हो सकते, पूरी की पूरी अगर कर सकते हैं तो, क्योंकि वीकेंड होता है, क्लैशेस नहीं करती क्लासेस, आप दोनों कर सकते हैं अगर थोड़ा सा डेडिकेशन हो तो। और उसके अलावा आपको फिर एम्पल टाइम भी मिलेगा एंजॉय करने का उसमें भी। तो मेरे हिसाब से तो कम से कम MBBS आपको नहीं छोड़नी चाहिए, पूरी की पूरी आपको क्लास करनी चाहिए। और बुक्स रहा बुक्स की बात तो मेरे को लगता है कम से कम आपको टेक्स्ट बुक तो संग की संग पढ़ना ही चाहिए। मैंने सारी टेक्स्ट बुक पढ़ी थी, फर्स्ट फर्स्ट प्रॉफ में मैंने गैनोंग पढ़ी थी पूरी। हालांकि इनिशियली गैनोंग पढ़ना थोड़ा डिफिकल्ट है, पर जैसे जैसे प्रॉफ का एंड आया था तो एंड में रिवीजन मैंने पूरा उसी से किया था। सेकंड प्रॉफ में इसके अलावा मैंने हार्पर भी पढ़ी थी बायोकेमिस्ट्री में, पर मैंने उसको इंटर्नशिप में रिवाइज़ नहीं किया था हार्पर को। हार्पर भी ऐसी ही किताब है, अगर आपको शुरू में नहीं थोड़ा समझ में आता तो आप लिपिनकॉट की मदद लेके बायोकेमिस्ट्री में हार्पर पढ़ सकते हैं। एनाटमी में बीडीसी काफ़ी अच्छी बुक है, पर अगर आपको उसमें से थोड़ा सा उसको लगता है कि याद करना थोड़ा रफ है तो उसके संग आप एक एटलेस ले सकते हैं नेटर्स की, और ग्रेज स्टूडेंट ग्रेज से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ सकते हैं, जैसे हेड एंड नेक और वो सब है। इसके अलावा सेकंड प्रॉफ में अगर आपको मतलब पूरे MBBS में कोई एक बुक पढ़नी ही है तो वो रॉबिन्स है मेरे हिसाब से, क्योंकि कम से कम ये आपको लॉजिकली आइडिया देती है कि कैसे अपने को डिसीज़ के बारे में क्या क्या पता है, पूरी बॉडी पूरी बॉडी की सारी डिसीज़ के बारे में अपने को क्या क्या पता है। क्योंकि देखिए मेडिसिन एक ऐसी साइंस है जिसमें नॉलेज दिन पर दिन ऐड होती जा रही है, और बेसिक सी बात यह है कि जितना अपने को और पता चलता है हमें ये पता चलता है कि अपने को क्या क्या नहीं पता है। तो एक पूरा मैकेनिज्म आपको पता चल जाता है रॉबिन्स पढ़ के कि पूरी डिसीज़ किस तरीके से होती हैं पूरी बॉडी में और क्या क्या उसमें कहीं कहीं चीज़ें आ सकती हैं। अगर आपने रॉबिन्स अच्छे से पढ़ी है तो आपके लिए मेडिसिन काफ़ी आसान हो जाती है, सर्जरी बहुत आसान हो जाती है थर्ड प्रॉफ में। तो मेरा मानना ये है कि अगर जो जो लोग अभी सेकंड प्रॉफ में हैं कम से कम रॉबिन्स तो पूरी पढ़ेंगी, एक जितनी बार भी पढ़ सकते हैं, उसमें कुछ ऐसा वो नहीं है। बाकी सब्जेक्ट्स में माइक्रोबायोलॉजी में अगर आपके पास टाइम हो तो आप जेविट्स पढ़ सकते हैं, उसमें काफ़ी अच्छी इमेजेस हैं और वो सब हैं जो कि रिपीट होता रहता है एग्जाम में। थर्ड प्रॉफ की कुछ बुक्स हैं जिनका कोई अल्टरनेटिव नहीं है मेरे हिसाब से, जैसे कि सर्जरी में बेली एक ऐसी बुक है कि जिसके जगह पे लोग काफ़ी दूसरी बुक्स पढ़ते हैं जैसे कि एसआरबी और वो सब, पर मेरा मानना ये है कि बेली के एटलीस्ट पहले के 400 पेजेस का कोई अल्टरनेटिव नहीं है, क्योंकि क्वेश्चंस डायरेक्टली उससे आते हैं, उसकी इमेजेस से आते हैं, उसके लेजेंड से आते हैं जो इमेजेस के नीचे लिखा है, ग्राफ से आते हैं, कहीं से भी आ जाते हैं। पहले 400 पेज तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और जनरली वो ओवरऑल भी आपको अच्छा आइडिया देते हैं कि सर्जरी में प्री ऑप पोस्ट ऑप क्या क्या दिक्कतें होती हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो बेली के शुरू के 400 पेज तो पढ़ लेने चाहिए हर, मतलब आप कहीं ना कहीं से टाइम निकाल कर। इसके अलावा बाकी चीज़ें जैसे सर्जरी में रहती हैं कि ब्रेस्ट है, थायराइड डिसीजेज हैं, इन सब के लिए लेटेस्ट गाइडलाइंस एक एक बार आपको कहीं ना कहीं से देखनी होती हैं। जैसे मैंने वॉशिंगटन मैनुअल ऑफ सर्जरी है, उसका लेटेस्ट एडिशन है, उसमें काफ़ी लेटेस्ट चीज़ें हैं ब्रेस्ट और थायराइड के लिए, मैंने वहाँ से देखा था। इसके अलावा थर्ड प्रॉफ में बाकी बुक्स जैसे लोग यूज़ करते हैं, मैं रिकमेंड करूँगा जो मैंने पढ़ा है, मैंने खुराना से ऑप्था पढ़ा था, doctor विनीत सहगल का मैंने ग्रुप भी ज्वाइन किया था ऑप्था में। उसके अलावा मैंने मेडिसिन में मैंने हैरिसन पढ़ी थी। हैरिसन के मैंने टॉपिक्स मतलब डिसाइड कर करके पढ़ा था। इन्फेक्शियस डिसीज़ छोड़कर बाकी सब चीज़ें मैंने हैरिसन से एक बार ज़रूर पढ़ी थी और रिवीजन के टाइम पे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर्स थे वो डिसाइड कर लिए थे पुराने पेपर्स देखकर। और इसके अलावा बाकी जैसे है पीएसएम है, पीएसएम में थोड़ा पार्क थोड़ा एक अच्छा बुक नहीं है टेक्स्ट बुक के लिए। उसके बजाय में अगर आप कोई सोचें तो कहीं ना कहीं से अच्छी जगह से आपको एपिडेमियोलॉजी और बायोस्टेट्स पढ़ने होते हैं पार्क से पढ़ने के बाद, तो वो आप कहीं ना कहीं से अच्छी जगह से आपको देखना होता है। जिसमें कि अगर आप चाहें तो विवेक जैन की गाइड बुक है, हाई यील्ड बायोस्टैटिस्टिक्स है जो कि काफ़ी छोटी और कॉम्पैक्ट और काफ़ी यूज़फुल बुक है अगर आप करना चाहें तो। महाजन की बायोस्टैटिस्टिक्स है। और इसी तरीके से जो लेटेस्ट गाइडलाइंस हैं टीबी और एड्स और हेपेटाइटिस की, या आपको इंटरनेट से कहीं ना कहीं से ministry of health and family welfare या फिर डब्ल्यू एच ओ की लेटेस्ट गाइडलाइंस देख लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि ये लेटेस्ट क्वेश्चन इनसे बनते रहते हैं और ये थोड़ा बदलती रहती हैं, तो आपको एक एज मिलता है इनको पढ़ के और कॉन्फिडेंस भी आता है। इसके अलावा जैसे जैसे थर्ड प्रॉफ आता है, मेरा मानना तो ये था कि थर्ड प्रॉफ के एंड में भी अगर आप टेक्स्ट बुक से पढ़ के एग्जामिनेशन दें तो ज़्यादा अच्छा है, भले ही आपके थोड़े मार्क्स कम आएंगे थर्ड प्रॉफ में, अनलेस एंड अनटिल अगर आप पास हो रहे हो और एग्रीगेट आपका 55% बन रहा है तो थर्ड प्रॉफ के मार्क्स इतना मैटर नहीं करते मेरे हिसाब से। अगर आप तब भी टेक्स्ट बुक पढ़ें और अच्छी किताबें पढ़ें, स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ें तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि मैंने देखा है कि कई लोग उसमें भी जाके अपने सीनियर्स के नोट्स पढ़ते हैं या बेसिकली छोटी मोटे छोटी मोटी बुक्स जो अलग से आती हैं थर्ड प्रॉफ के लिए वो पढ़ते हैं। मेरा मानना यह है कि अगर आप थोड़ी सी उसमें रिस्क लें तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इंटर्नशिप में। और एज एन इंटर्नशिप मेरे मैं लकी था क्योंकि basically my hectic posting were in the first three months only, तो मैंने प्रॉपर प्रिपरेशन मार्च के एंड से शुरू करी थी एंट्रेंस की। इनिशियली मैंने जब कोर्स कवर करने की कोशिश करी तो मेरा आइडिया ये था कि मैं क्वेश्चंस देख देख कर कम से कम जो एम्स के, जब से एम्स का पैटर्न बदला है नवंबर 15 से, उसके बाद के मैं सारे क्वेश्चंस देख देख कर ये आइडिया लगा लेता था कि कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं और कौन कौन सी चीज़ें हैं जो मेरे को टेक्स्ट बुक से दोबारा पढ़नी है, जो कि मैंने पढ़ी भी। और मैंने रिवीजन सितंबर के अराउंड शुरू किया था क्योंकि मेरा कोर्स थोड़ा लेट हो गया था। सितंबर मिड के बाद से मैंने रिवीजन शुरू किया एक डेढ़ महीना, जिसमें कि मेरे कोचिंग नोट्स थोड़ा बहुत कोचिंग नोट्स ने मेरी काफ़ी हेल्प करी। इसके अलावा जैसे कि मैं कहना चाहूँगा कि मैंने कुछ गाइड बुक्स भी पढ़ी हैं तीन चार सब्जेक्ट्स की। मैंने फिजियोलॉजी की गाइड बुक पढ़ी थी, सोमन मन्ना के नाम से आती है, रेबेका जेम्स का बायोकेमिस्ट्री पढ़ा था, देवेश मिश्रा की पैथोलॉजी पढ़ी थी और और अपूर्व मेहरा की ऑर्थोपेडिक्स पढ़ी थी, और इसके अलावा अपूर्व शंकर शास्त्री की माइक्रोबायोलॉजी भी पढ़ी थी। ये पांच मैंने बुक्स पढ़ी थी। ज़रूरी ये है कि इनके संग संग आप इनके जो पीछे के क्वेश्चंस हैं वो भी पूरे के पूरे एक बार अटेम्प्ट करें तो बेटर है। और प्लस इसके संग संग जब आप ये बुक्स पढ़ें, इसके बाद अगर आप क्वेश्चंस में देखें जो टॉपिक्स डिटेल में आए हैं, जैसे कि मैं अगर आपको एग्जाम्पल दूँ, ये क्योंकि ये पेपर बार बार बदलता रहता है तो आपको खुद अगर आप हर बार क्वेश्चंस देखें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अभी तो मैं अभी के पेपर के हिसाब से बताऊँगा जो पिछले दो साल के थे। आगे का आप पेपर जब दूसरे नए आएंगे तो आपको उस हिसाब से टॉपिक्स चूज़ करने हैं। तो जैसे कि मैं बताना चाह रहा था कि कुछ टॉपिक्स थे गैनोंग से, जैसे मैंने रीनल रेस्पिरेटरी फिजियोलॉजी दोबारा पढ़ के देखी थी, सारी इमेजेस देखी थी इनसे। मैंने पैथोलॉजी में रॉबिन्स का मैंने काफ़ी काफ़ी पोर्शन देखा था, लगभग आधी से ज़्यादा बुक मैंने दोबारा पढ़ी थी। पर अगर आप मुझसे पूछें तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे रीनल है, जीआई है, अभी के हिसाब से, आगे आपको पेपर के हिसाब से बदलना पड़ेगा। रीनल, जीआई, हेमेटोलॉजी है और जनरल पैथोलॉजी में इम्यूनोलॉजी और न्यूप्लेजियाज हैं। कम से कम ये चैप्टर्स तो आपको रॉबिन से दोबारा पढ़ने चाहिए इंटर्नशिप में भी। इसके अलावा जैसे कि बेली से मैंने फिर से कहा कि जनरल सर्जरी और ट्रॉमा आपको पढ़ लेना चाहिए दोबारा, क्योंकि इमेजेस आती हैं, काफ़ी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। इसके अलावा हैरिसन से एटलीस्ट अगर आप चाहें तो क्रिटिकल केयर का चैप्टर दोबारा, पूरा यूनिट दोबारा देख सकते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेसिकली। और एग्जामिनेशंस देख सकते हैं। ऐसे कर करके आपको बनाना पड़ेगा कि हाँ ये टॉपिक ऐसे हैं जिसमें कि बहुत डेप्थ में जा रहे हैं, मेरे गाइड बुक्स, मेरी नोट्स बुक इसमें सफिशिएंट नहीं रहेंगी, तो मेरे को डिटेल में पढ़ना है। इसके अलावा आपको प्रैक्टिकल सारे देखने पड़ेंगे एम्स के लिए, क्योंकि प्रैक्टिकल इमेजेस आती हैं और वो सब आता है। तो जैसे कि एनेस्थीसिया में इंस्ट्रूमेंट्स आपको कहीं ना कहीं से देखने पड़ेंगे, मैंने तो इंटरनेट से डायरेक्टली देखे थे। तो एनेस्थीसिया में इंस्ट्रूमेंट्स, कैप्नोग्राफी, ऐसे ही ऑर्थोपीडिक्स के इंस्ट्रूमेंट्स कहीं ना कहीं से आपको देखने पड़ेंगे, जो आजकल भी बुक में नहीं है, होपफुली अगले साल तक आ जाएगा, जैसे ऐसे पैटर्न बदल रहा है। तो इस करके आप अपने पेपर देखकर उसी तरीके से अपनी पढ़ाई का पैटर्न बना सकते हैं। और मेरा मानना यह है कि कभी किसी चीज़ पे आपको अटकना नहीं चाहिए ज़्यादा टाइम फ्रेम, ज़्यादा टाइम के लिए। अगर देखिए बेसिकली एम्स के पेपर में 40-50 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें कि दो ऑप्शन में कोई नहीं चूज़ कर सकता है, जिसने क्वेश्चन बनाया है उसे वही, उसी को पता है उसका आंसर क्या है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए अब आपके पास सिर्फ एक ही तरीका है, आप उस क्वेश्चंस पे मत ध्यान दो, पर जो टॉपिक से वो क्वेश्चन आया है उस टॉपिक को तो कम से कम अच्छे से पढ़ दो कि अगली बार अगर उस टॉपिक से आसान क्वेश्चन आता है तो वो आपका गलत नहीं होना चाहिए। जैसे कि लोग वह क्या करते हैं कि, कि किसी चीज़ को बहुत टाइम तक पढ़ते चले जाते हैं, तो एक टाइम फ्रेम आपके पास रखना चाहिए कि हाँ मेरे को इस इस टाइम के बाद तो मैं ये सब्जेक्ट पढ़ूंगा नहीं और इतने तक मेरे को ख़त्म ही करना है। अब अगर उस टाइम फ्रेम में अगर आपका 60-70% सब्जेक्ट भी खत्म होता है तो ये बहुत बड़ी बात है। बचा कुचा 30% आप रिवीजन के समय पहले से शुरू कर लीजिए, पहले वही चीज़ करिए जो आपने पहली बार में नहीं पढ़ी है। पर मेरा मानना तो ये है कि जिस टाइम में आप सब्जेक्ट खत्म करने का रखते हैं उस टाइम में तो 50% भी नहीं हो पाता बड़ी मुश्किल से। तो अगर आपका 50% से कम हो रहा है फिक्स टाइम फ्रेम में तो आप उस थोड़ी सी अपनी स्पीड बढ़ाइए और थोड़ा सा केयर फ्री होके काम करने की कोशिश कीजिए। इसके अलावा बेसिकली और तो देखिए MBBS में ऐसा है कि सीट्स काफ़ी PG में कम रहती हैं, तो वो थोड़ा सा टफ पड़ जाता है।
प्रेशर काफ़ी रहता है, पर मेरा मानना यह है कि कम से कम आपको इतना ध्यान रखना चाहिए कि हमारे देश में मतलब डॉक्टर्स की बहुत कमी है और आपकी काफ़ी वैल्यू और वो तो रहेगी ही। तो पीजी इतनी बड़ी मतलब आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना चाहिए पीजी को लेकर भी। इनफैक्ट कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि PGI और एम्स में कैसे डिफ़र करके क्या अंतर है। PGI थोड़ा ज़्यादा थ्योरी बेस्ड है, उसमें इमेजेस नहीं आती हैं और क्लिनिकल केसेस कम आते हैं। एम्स में ये दोनों चीज़ें काफ़ी बड़ा चंक बनाती हैं, आधे से ज़्यादा एम्स के question clinical images, clinical cases और इमेजेस मिलाकर होते हैं। तो PGI के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको थ्योरी बहुत थॉरो होनी चाहिए। जो प्रैक्टिकल और वो सब है वो तो अगर थोड़ा सा साइड ट्रैक भी रहे तो ऐसा उसमें कुछ नहीं है, पर थ्योरी आपकी बहुत ही थॉरो होनी चाहिए। प्लस PGI का पेपर अटेम्प्ट करते में मैं अगर आपको एक एडवाइस दूंगा कि थोड़ा सा अगर आप चाहें ना तो लोग ज़्यादा ओवर कॉशियस हो जाते हैं, पेपर उनका कंप्लीट नहीं होता क्योंकि क्वेश्चन बहुत होते हैं 250 और ओवर कॉशियस होकर कई मार्क नहीं करते हैं। मेरा मानना यह है कि अगर आप लगभग श्योर हैं आंसर को लेकर और हल्का सा भी हल्का ही डाउट है तो आप उसको मार्क जरूर करके आएँ, आप नेगेटिव मार्किंग से डरे नहीं। अगर आपको बहुत ज़्यादा डाउट है तो आप छोड़ें तो वो ज़्यादा ठीक है, पर अगर आपको लगभग आप श्योर हो तो आप उसको मार्क करो, बेनिफिट ही होगा एंड में, जितना मेरे को लगता है। एम्स के पेपर के लिए जितना मैंने सोचा था कि आपको प्रैक्टिस करनी होती है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ की कहीं ना कहीं से, एम्स के लिए भी PGI के लिए भी। अभी तक जो मेरे को ज़्यादा सही लगा भाटिया की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ काफ़ी अच्छी है, अगर आप उसको ज्वाइन करें तो भले ही उसमें बच्चे कम बैठते हैं पर उसका पेपर काफ़ी अच्छा होता है एज़ कंपेयर टू जो ओरिजिनल पेपर आता है वो उसके कंपैरिजन में काफ़ी मतलब अलाइन करता है। और इसके अलावा आप उन जो रेगुलरली जो मॉक सीरीज़ करेंगे ऑनलाइन और वो सब, उससे आपको कम से कम ये अंदाज़ा लगना चाहिए कि एग्ज़ाम में जाके आपका कहाँ गड़बड़ होने वाली है, कहाँ दिक्कत होने वाली है, और पहले से एंटिसिपेट करके जाएँ। तो कई लोग जो एग्ज़ाम के वक्त गलतियाँ करके जाते हैं, मतलब वहाँ जाके पैनिक हो जाते हैं या फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं एग्ज़ाम में, वो आप थोड़ा सा पहले से अगर प्रैक्टिस करें तो वो कम हो सकता है। तो मेरे हिसाब से अगर आप भाटिया की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ लें तो काफ़ी सही है एम्स के लिए तो। और एम्स में क्वेश्चन मेरे हिसाब से काफ़ी अटैम्प्ट करके आने हो चाहिए, मतलब मैंने तो पूरे 200 के 200 क्वेश्चन अटैम्प्ट करे थे इन द एंड, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था तो मैं डिसाइड नहीं कर पाया कि कौन सा छोड़ना है कौन सा नहीं। तो मेरे हिसाब से एम्स में भी आपको ज़्यादा अटैम्प्ट करने चाहिए। अगर आप एक ऑप्शन को भी रूल आउट कर पा रहे हो और तीन ऑप्शन में डाउट है कि क्या आंसर होगा, तो आप अगर आप मतलब ब्लाइंडली तीन में कोई तुक्का भी मार दो ना तब भी आपको पॉजिटिव ही मिलेगा इन द एंड एवरेज कर कर, जितना मेरे मेरी कैलकुलेशन कहती है। तो आप आपको एम्स में अटैम्प्ट तो करने ही चाहिए, क्योंकि एम्स में मोस्टली ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, जैसा मैंने पहले भी कहा कि 40-50 क्वेश्चन होते हैं, इसका आंसर पता नहीं होता किसी को, पर ऐसा होता है कि उस उन क्वेश्चंस में भी दो ऑप्शन तो आप एलिमिनेट कर ही सकते हो, तो तुक्का मारने में भी उन दो ऑप्शंस में आपको बहुत फ़ायदा है। फिर इन द एंड तो आपकी किस्मत डिपेंड करती ही है कि आपको कहाँ पे मिलता है क्या। पर बेसिकली जितना मेरा मानना है कि डरना नहीं चाहिए एग्ज़ाम से पहले, और ये डर अगर आप पहले से दो तीन टेस्ट करें और घर पे बैठ के मॉक सीरीज़ करें तो ये डर काफ़ी हद तक आप निकाल सकते हैं। और उसके अलावा दूसरी चीज़ जो कि मैं कहना चाहूँगा कि कभी भी लेट नहीं होता शुरू करने में। मेरे कई सीनियर्स ऐसे हैं जिन्होंने जो आईएएस की तैयारी कर रहे थे, एक, एक सीनियर ऐसे हैं जिन्होंने आईएएस की तैयारी करी, तीन उनका नहीं हुआ तो फिर उन्होंने सिर्फ तीन महीने पढ़ के भी, तीन महीने अच्छे से पढ़ के भी दिया तो उनकी एम्स में अंडर 500 रैंक है, 450 ऐसा कुछ है। तो मेरा मानना यह है कि कभी भी लेट नहीं है शुरू करने में। अगर आप इंटर्नशिप के बाद भी शुरू कर रहे हैं तो एक साल अगर आप ढंग से मेहनत करेंगे तो रिस्पेक्टेबल रैंक आने के काफ़ी चांसेस हैं। और कभी डरना नहीं चाहिए पेपर से। हर छः महीने में छः महीने में बार बार एग्ज़ाम होते ही हैं। अगर आपने मेहनत करी है तो कभी ना कभी आपकी किस्मत आपका साथ ज़रूर देगी और कभी ना कभी आपको अपनी मेहनत का फल तो ज़रूर मिलेगा। तो आप ये मत डरिए कि मेरे तुक्के नहीं सही हो रहे, मेरे से ये नहीं हो रहा, या फिर कैसे होगा, मेरे को मेरे को डर लग रहा है, ये सब आपको नहीं आना चाहिए दिमाग में। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो हर छः महीने में चार एग्ज़ाम होते हैं, किसी ना किसी एग्ज़ाम में तो आप किस्मत जोर देगी ही। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ठीक है, कोचिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, पर एब्सोल्युटली नेसेसरी नहीं है। अगर आप अपने नोट्स बनाएं और वो सब करें तो, हालांकि आजकल हर जगह सैटेलाइट सेंटर्स मौजूद हैं, तो अगर आप वहाँ ज्वाइन करके बना लें तो अच्छा है। पर अगर आप MBBS का पोस्टिंग्स और वो सब भी काफ़ी अच्छे से अटेंड करते हैं तो आजकल के जो पेपर पैटर्न ऐसा है कि वाकई में वो मोर ज़्यादा प्रैक्टिकल की तरफ जा रहे हैं, तो अगर आपने पूरा MBBS भी ढंग से अटेंड किया है अपना कॉलेज तो भी आपके चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। एम्स के पेपर में ऐसा होता है कि आंसर्स बहुत करीब करीब होते हैं, तीस चालीस पचास क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसका एग्जैक्ट आंसर किसी को नहीं पता होता, दो ऑप्शंस में बहुत कन्फ्यूज़न होता है। तो उस वक्त कुछ लोग नेगेटिव मार्किंग से डर कर या ये सोच के कि मेरे कभी तुक्के नहीं बैठते हैं और तो वो उसको छोड़ जाते हैं। पर मेरा मानना ये है कि आपको ये नुकसान देगा। अगर आप एक क्वेश्चन भी, एक ऑप्शन भी एलिमिनेट करते हैं और बाकी तीन क्वेश्चन में भी ब्लाइंडली भी तुक्का मारते हैं तो चांसेस ये हैं कि आपको पॉजिटिव में फ़ायदा जाएगा। तो आपको वो क्वेश्चन छोड़ने नहीं है। मैंने एम्स में पूरे क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे क्योंकि एंड में मैं डिसाइड ही नहीं कर पाया था मेरे को छोड़ना क्या है क्या नहीं। इसके अलावा PGI में भी अगर आपको क्वेश्चन में लगभग श्योर है, बस हल्का सा डाउट है, तो क्योंकि वहाँ मार्क नेगेटिव मार्किंग बहुत होती है वन बाय वन, तो लोग वहाँ ऐसे चीज़ों को छोड़ देते हैं जहाँ उनको हल्का सा भी डाउट होता है। मेरा मानना यह है कि अगर आप लगभग श्योर हो तो हल्का सा भी डाउट है तब भी मार्क करके आना चाहिए, क्योंकि अगर आपने मार्क नहीं किया तो वै, तो वैसे भी आपके चांसेस नहीं है। अगर आप मार्क करते हो तो थोड़े बहुत चांसेस बन जाते हैं उसमें PGI में भी। अगर आपको बहुत ज़्यादा डाउट है तो मत मार्क करिए PGI में, मैं कहूँगा। पर अगर आपको हल्का सा ही डाउट है और लगभग आप श्योर हो तो ज़रूर मार्क करके आइए PGI में। मैंने भी PGI में ज़्यादा ही क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे, आधे से ज़्यादा। और PGI में एक पेस बना के रखना पड़ता है, आप PGI में रिवीजन नहीं कर सकते क्वेश्चंस का, तो आप वापस नहीं जा सकते, तो आपको एक ही बार में सारे के सारे 250 के 250 अटैम्प्ट करने हैं। तो थोड़ा सा पेस बना के रखना पड़ता है, क्योंकि कई लोगों का मैंने देखा है पेपर छूट जाता है, चालीस पचास क्वेश्चन छूट जाते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके लिए भी आप पहले से प्रैक्टिस करके एक बार जा सकते हैं तो ज़्यादा बेटर है। आजकल जैसे तीन चार मेन एग्जाम्स होते हैं पीजी के हर छः महीने में, एक NEET डीएनबी होता है, एक एम्स होता है, जिपमर होता है, PGI होता है। तो बेसिकली मेरा मानना यह है कि ओवरऑल कोर्स लगभग सबका सेम ही है। अगर आप चाहें तो किसी एक एग्जाम पे फोकस करें जो आपका मेन टारगेट हो, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करके देखते रहें, और फिर क्योंकि हर एग्जाम के बीच में एक से दो हफ्ते का गैप होता है, तो उस गैप में आप उस एग्जाम का जो आपने नहीं प्रिपेयर किया है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लें तो ज़्यादा बेटर है।
और मेरा मानना यह है कि कोर्स क्योंकि सेम है और आजकल लोग प्रैक्टिकल की तरफ जा रहे हैं, चाहे वो एम्स हो चाहे जिपमर हो, तो अगर आप MBBS अच्छे से करते हैं तो आपको ये डरने की बात नहीं है कि मैंने उस एग्ज़ाम के लिए तैयारी नहीं करी या उस एग्ज़ाम के लिए नहीं करी। लगभग सब सेम ही है। आपको बीच में गैप मिलता है दोनों एग्ज़ाम्स के बीच लगभग एक महीने का, और यहाँ तो मतलब NEET और इनके बीच एक महीने का और हर एग्ज़ाम के बीच एक हफ्ते का। तो उस गैप में आप चाहें तो उस एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करके ये देख सकते हैं कि कोई अगर लैक्यूना है या कोई ऐसा टॉपिक है जो उधर इंपॉर्टेंट है, वो आप वहाँ कवर कर सकते हैं। इन द एंड मैं कहूँगा कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कम से कम इतनी लंबी वीडियो देखने के बाद आप में इतना तो कमिटमेंट है कि आप, आप इस PG एंट्रेंस में अच्छा करेंगे। In the end thank you for watching this video. अगर आपको कोई इसमें डाउट्स हो या क्वेश्चन हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट्स में पोस्ट करिए। मैं जब तक फ्री हूँ दिसंबर, दिसंबर में मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और आप ऐसे पोर्टल्स को एक बार चेक करते रहिए, अगर कोई नई अपडेट्स आती हैं या कोई नया पेपर में पैटर्न चेंज होता है तो आपको हेल्पफुल रहेगा।